हे गाइस, कैसे हो सारे? यकीन करता हूँ कि अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आप सबको कुछ इस टाइप का नॉर्मल पिक्चर को कुछ इस टाइप में प्रोफेशनल Background Blur करना सिखाने वाला हूँ। एंड गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल डिटेल्स में समझाऊंगा एंड बिल्कुल नया तरीका है ये आप लोगों के लिए। सो आप सब ये वाले वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। एंड गाइज, आज के इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल आसान तरीका बताऊंगा जिसकी सहायता से आप सभी अपने पिक्चर को कुछ इस टाइप का प्रोफेशनल ब्लर करके एडिट कर सकते हैं। सो आज की इस वीडियो को आप एंड तक जरूर से देखिएगा। एंड गाइज, उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके एंड बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिएगा। सो सबसे पहले गाइज, जो भी आपका नॉर्मल पिक्चर है जस्ट उसको गाइज यहाँ से शेयर वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा। एंड उसके बाद शेयर वाले बटन पे क्लिक करने के बाद जस्ट इसको आपको लाइटरूम एप्लीकेशन में शेयर कर लेनी है। एंड उसके बाद गाइज जस्ट आपको लाइटरूम एप्लीकेशन को ओपन कर लेनी है। एंड लाइटरूम एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद जो भी पिक्चर आप लाइटरूम में शेयर किए होंगे वो आपका यहाँ से ओपन होके आ जाएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ से इसको क्रॉप कर लूँगा अपने अनुसार four, four by five ratio में। एंड जस्ट यहाँ से मैं सेलेक्ट करके यहाँ से डन कर लूँगा। एंड इतना करने के बाद गई सबसे पहले इसका लाइट एडजस्टमेंट करूँगा। सो लाइट वाले बटन पे मैं क्लिक कर दूँगा एंड कॉन्ट्रास्ट को टेन परसेंट ऐड करूँगा। एंड जो हाईलाइट है इसको मैं फिफ्टी के आसपास डिक्रीज़ कर लूँगा। एंड जो शैडो है इसको मैं थर्टी के पास, थर्टी के आसपास इंक्रीज़ कर लूँगा। सो गाइज़, आप सब पिक्चर के हिसाब से अपने हाईलाइट्स एंड शैडो को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कीजिएगा। जैसे कि देख सकते हो मैंने यहाँ से हाईलाइट्स को फिफ्टी परसेंट डिक्रीज़ किया है, यानी कि हमारे पिक्चर में कुछ ज़्यादा ही हाईलाइट्स थे इसीलिए मैं इसको फिफ्टी के आसपास डिक्रीज़ किया हूँ। एंड शैडो हमारे पिक्चर में कम था इसीलिए मैं शैडो को कम ही इंक्रीज़ किया हूँ। एंड इतना करने के बाद आपको ब्लैक को टेन परसेंट डाउन कर लेनी है। एंड उसके बाद गाइज़ आपको यहाँ से मिक्स टूल में जाना है। एंड सबसे पहले जो भी सबसे पहले गाइज़ जो भी आपको बैकग्राउंड का कलर रखना है आपको यहाँ से वो सब आपको रख लेनी है। सो मैं यहाँ से ग्रीन कलर, येलो कलर का जो है ह्यू को मैं प्लस हंड्रेड कर लूँगा ताकि हमारा जो भी बैकग्राउंड है वो यहाँ से हरा हो जाए। एंड सैचुरेशन को भी मैं कुछ इतना इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड यहाँ से मैं ग्रीन कलर का भी सैचुरेशन को लगभग लगभग फिफ्टी के आसपास इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड जो भी गाइज हमारा फेस का कलर वगैरह है उसका मैं यहाँ से जो सेकंड में है ऑरेंज कलर इसको सिलेक्ट करके एंड सैचुरेशन को मैं हल्का इंक्रीज़ करूँगा एंड लुमिनेंस को भी मैं हल्का इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड इतना करने के बाद गाइज और भी जो आपके पिक्चर में कलर है जैसे देख सकते हो ब्लू कलर का हमारा जीन्स है, सो मैं ब्लू का सैचुरेशन भी हल्का इंक्रीज़ कर दूंगा लगभग अस्सी के राउंड। एंड आप सब जो भी कलर रखना चाहते हैं सैचुरेशन में जो भी आपका बैकग्राउंड है उसका आप सब सैचुरेशन वगैरह इंक्रीज़ कर सकते हैं। एंड इतना करने के बाद गाइज आपको ऊपर से डन कर लेनी है।
एंड उसके बाद गाइज आपको इफेक्ट वाले बटन पे क्लिक करनी है एंड टेक्सचर को टेन परसेंट रखनी है एंड डिटेल्स वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड गाइज शार्पिंग को आपको यहाँ से फोर्टी परसेंट इंक्रीज़ करनी है एंड डिटेल्स को पूरा, एंड नॉइज डिटेक्शन को यहाँ से फिफ्टी परसेंट एंड डिटेल्स को पूरा, एंड कलर नॉइज डिटेक्शन को fifty percent and details and smoothness को आपको पूरा इंक्रीज़ कर लेनी है। सो गाइज कोई भी पिक्चर एडिट करने से पहले आपको कुछ इतना आपको light adjustment and colour adjustment Lightroom में करना पड़ेगा। उसके बाद गाइज ये वाले पिक्चर को जस्ट आपको शेयर कर लेनी है। एंड शेयर करने के बाद गाइज ये वाले पिक्चर को आपको फ़ोटो रूम एप्लीकेशन में आपको शेयर करनी है। अगर आपके पास फ़ोटो रूम एप्लीकेशन नहीं है तो आप सब इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। एंड गाइज मेक श्योर आप सब फ़ोटो रूम एप्लीकेशन को यूज़ कीजिएगा तो आप सब अपने इंटरनेट कनेक्शन को ऑन रखिएगा, क्योंकि गाइज ये वाला एप्लीकेशन ऑनलाइन चलता है। सो उसके बाद गाइज चलिए मैं यहाँ से फ़ोटो रूम एप्लीकेशन को ये वाले ये वाले पिक्चर को मैं फ़ोटो रूम एप्लीकेशन में शेयर कर लूँगा। सो गाइज़ अभी देख सकते हो हमारा पिक्चर यहाँ से फ़ोटो रूम एप्लीकेशन में शेयर हो चुका है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का स्कैनिंग लेगा। एंड इतना गाइज़ अभी आप सब देख सकते हो इतना करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखेगा। सो आपको यहाँ से ब्लैक, वाइट, ट्रांसपेरेंट एंड यहाँ से बहुत सारा आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे। सो सबसे पहले गाइज़ आपको यहाँ से फ़ोटो एडिटिंग क्लासिक का आपको यहाँ से ऑप्शन दिखेगा एंड यहाँ से original blur colour splash. So just आपको यहाँ से ब्लर वाले आपको बटन पे आपको क्लिक करनी है एंड आपके सामने कुछ इस टाइप का लोडिंग लेगा एंड आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। सो जस्ट गाइज आपको नीचे में बहुत सारा ऑप्शन दिखेगा, पर्सन का, बैकग्राउंड का, टेक्स्ट का, इमेज का, रिसाइज का। सो जस्ट आपको बैकग्राउंड वाले आपको बटन पे क्लिक करनी है एंड उसके बाद गाइज देख सकते हो आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। सो जस्ट आपको यहाँ से एडजस्ट का भी आपको बटन मिलता है। जैसे ही आप सब एडजस्ट वाले बटन पे क्लिक करते हैं आप सब पिक्चर में जो है ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, कॉन्ट्रास्ट को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सो फिलहाल मैं कॉन्ट्रास्ट को टेन के राउंड इंक्रीज़ कर लूँगा एंड फिर से आप सब यहाँ से डाउन एरो पे क्लिक कीजिएगा तो ये वाला विंडो बंद हो जाएगा। उसके बाद गाइज आपको किस टाइप का बैकग्राउंड में ब्लर चाहिए आप यहाँ से सभी कर सकते हैं। सो मैं यहाँ से सेकंड वाले ब्लर वाला गोशियन ब्लर मैं यहाँ से डालूंगा। सो जस्ट मैं सेकंड वाले बटन पे क्लिक कर दूंगा एंड नीचे आपको कितना ब्लर चाहिए आप सब अपने मुताबिक रख सकते हैं। तो मैं इसको थर्टी के आसपास जो है इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड इतना करने के बाद गाइस जस्ट ऊपर में आपको से, सेव का बटन दिखेगा। जस्ट आपको सेव वाले बटन पे क्लिक करनी है एंड सेव टू गैलरी वाले बटन पे क्लिक कर देनी है। सो गाइज इतना करने के बाद जस्ट हमारा पिक्चर यहाँ से गैलरी में सेव हो चुका है। उसके बाद गाइज मैं यहाँ से इंटरनेट कनेक्शन को ऑफ कर लेता हूँ। एंड उसके बाद गाइज जो भी पिक्चर मैंने यहाँ से फ़ोटो रूम में सेव किया था जस्ट इसको गाइज मैं यहाँ से शेयर वाले बटन पे क्लिक करके मैं ये वाले पिक्चर को पिक्सार्ट एप्लीकेशन में शेयर कर लूँगा। सो आप सभी कुछ इस टाइप से करके पिक्सार्ट एप्लीकेशन में ये वाले पिक्चर को शेयर कर लीजिएगा। एंड गाइज इतना करने के बाद गाइज जस्ट आपको यहाँ से ऐड वाले ऐड फोटोज़ वाले बटन पे आपको क्लिक करनी है एंड जो भी पिक्चर आप लाइटरूम में एडिट किए थे उसको आपको जस्ट ऐड फोटोज़ से ऐड कर लेनी है। एंड यहाँ से गाइज ये वाले पिक्चर को आपको पूरे पिक्चर के हिसाब से आपको यहाँ से जूम करके ऊपर में ला के फिट करनी है। एंड उसके बाद गाइज आपको इरेजर का बटन दिखेगा, जस्ट इरेजर वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ से गाइज जस्ट आपको यहाँ से इरेजर का साइज़ को अपने हिसाब से एडजस्ट करनी है। एंड उससे पहले गाइज आपको यहाँ से इन्वर्ट कर लेनी है। एंड देख सकते हो आपका सभी यहाँ से Background Blur हो चुका है। एंड जो नीचे में आपका पैर है वो भी यहाँ से नीचे वाला पार्ट भी ब्लर हो चुका है। सो इसको हमको इरेज करनी है। सो मैं जस्ट यहाँ से रीस्टोर वाले बटन पे क्लिक करूँगा एंड दोनों का मैं ऑपेसिटी साठ सत्तर के आसपास रखूँगा एंड नीचे वाले पार्ट को मैं कुछ इस टाइप से इरेज कर दूँगा। एंड इरेज करने से गाइस जो भी आपका लोगो आया था फोटो रूम का वो भी गायब हो चुका है। एंड देख सकते हो हमारा यहाँ से प्रोफेशनल तरीके से यहाँ से ब्लर भी हो चुका है बैकग्राउंड। सो उसके बाद गाइस जस्ट मैं ऊपर से डन कर लूँगा एंड एक बार और, और गाइस मैं ऊपर से डन कर लूँगा। सो आप सब देख सकते हो बिफोर एंड आफ्टर हमारा कुछ इस टाइप से ब्लर हो चुका है एंड जो नीचे लोगो आ रहा था वो भी गायब हो चुका है। सो इतना करने के बाद गाइज ये वाले पिक्चर को जस्ट आपको ड्रॉ टूल में जानी है एंड उसके बाद गाइज थ्री डॉट पे क्लिक करके ये वाले पिक्चर को आपको गैलरी में सेव कर लेनी है। बाकी गाइज जो भी आपको इसमें फेस वगैरह स्मूथ करनी है तो इसमें मैंने ऑलरेडी वीडियोस बना के अपलोड कर दिया है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वो वाले वीडियो देख के फेस स्मूथ भी कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ से फेस स्मूथ करना सिखाने लगूंगा तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी। सो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। सो कुछ इस टाइप से करके आप सब भी अपने पिक्चर के बैकग्राउंड को बहुत ही आसानी से ब्लर कर सकते हैं। एंड आज के इस वीडियो में बस इतना ही। सो यकीन करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।